दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक बहुत ही बढ़िया साइकोलॉजिकल सस्पेंस थ्रिलर मूवी लेके आ गया हूँ। इस मूवी में हम देखेंगे कि अभिमन्यु नाम का एक मेडिकल स्टूडेंट अपने आप को सही साबित करने के लिए किस हद तक जा सकता है। इस मूवी के अंत में आपको एक बहुत ही बढ़िया ट्विस्ट भी देखने को मिलेगा, जो आप बिल्कुल भी पहले से प्रेडिक्ट नहीं कर पाओगे। तो चलो यार, बिना टाइम बर्बाद करते हुए साथ में मिलके इस मूवी को देखते हैं। मूवी की शुरुआत में हम एक मेडिकल कॉलेज को देखते हैं, जहां पे कुछ सीनियर अपने जूनियर के साथ रैगिंग कर रहे होते हैं। फिर हम अभिमन्यु नाम का एक फर्स्ट ईयर स्टूडेंट को देखते हैं, जिसे रैगिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। तो उसी दिन रात को कैंटीन में दो सीनियर आ जाते हैं और अभिमन्यु के सामने उसके दो रूममेट्स के साथ रैगिंग करते हैं। फिर वो अभिमन्यु के साथ भी रैगिंग करने ही वाले होते हैं, तभी वहाँ पे हॉस्टल वार्डन आ जाता है और वार्डन को देख के ये सब चुपचाप बैठ जाते हैं। फिर वार्डन देखता है दो जूनियर स्टूडेंट्स नंगू पंगू होके खड़े हुए होते हैं। उन्हें देखते ही वार्डन ये समझ जाता है कि इनके साथ रैगिंग हुआ है और कहीं ना कहीं उन्हें ये पता था कि इनके इस हालत के पीछे जरूर ये दो सीनियर ही हैं। फिर वार्डन उन्हें पूछता है, बताओ वो कौन है जिसने तुम दोनों का ये हालत किया है? पर वो जूनियर्स वार्डन को कुछ भी नहीं बताते हैं। पर अभिमन्यु ये बता देता है कि ये काम इन्हीं दो सीनियर्स ने किया है। फिर वार्डन उन दोनों को बहुत डांट लगाता है और आगे कभी ऐसे ना करने की वार्निंग भी देता है। जैसे कि हम सबको पता है, रैगिंग करने वाले बंदे इतने आसानी से नहीं सुधरते हैं। तो सीनियर इसका बदला लेते हैं। वो किसी एक जानवर को मार के और फिर उसे काट के उसके बॉडी के ऑर्गन्स को इनके रूम में चारों तरफ फैला देते हैं। ये सब देख के अभिमन्यु के रूममेट्स डर जाते हैं। वो सोचते हैं, अगर अभिमन्यु उस दिन वार्डन को वो नहीं बताता तो आज हमारे साथ ये सब नहीं हो रहा होता। फिर अभिमन्यु को भी ये फील होता है कि ये लोग सच कह रहे हैं और वो सोचता है अगर वो इन लोगों के साथ रूम शेयर करेगा तो आगे भी इसके वजह से इन लोगों को खामोखाम बहुत कुछ झेलना पड़ेगा। तो अभिमन्यु रूम चेंज करने का सोचता है, पर हॉस्टल में सिर्फ एक कमरे को छोड़ के और कोई भी कमरा खाली नहीं था। और ये जो कमरा खाली है वो भी पिछले तीन साल से बंद पड़ा हुआ है। दरअसल तीन साल पहले इस कमरे में एक स्टूडेंट ने सुसाइड कर लिया था और तभी से ये कमरा बंद पड़ा हुआ है। फिर अभिमन्यु इस सिलसिले में बात करने के लिए डीन के पास जाता है और वो कहता है कि वो रूम नंबर 404 में शिफ्ट होना चाहता है, पर डीन और हॉस्टल वार्डन दोनों ही उसे रूम नंबर 404 में शिफ्ट होने के लिए मना कर देते हैं। पर बाद में प्रोफेसर अनिरुद्ध के कहने पर डीन अभिमन्यु की बात पे राजी हो जाते हैं और अभिमन्यु रूम नंबर 404 में शिफ्ट हो जाता है। प्रोफेसर अनिरुद्ध इंसानी दिमाग के ऊपर research कर रहे होते हैं। उनका मानना ये था आत्मा नाम की कोई चीज होती ही नहीं है।
ये बस इंसानी दिमाग का एक इमेजिनेशन है। और प्रोफेसर अनिरुद्ध इसी के ऊपर एक थीसिस भी लिख रहे होते हैं। फिर एक दिन रात को हम देखते हैं वही दो सीनियर अभिमन्यु और उसके पुराने रूममेट्स को हॉस्टल के बाहर कहीं ले जाते हैं और यहाँ पे उनकी मुलाकात क्रिस से होता है। क्रिस को आप सीनियर्स के बॉस भी कह सकते हो। तो क्रिस अभिमन्यु से कहता है, सुना है तूने 404 में शिफ्ट किया है, तुझे पता भी है उस कमरे में कौन रहता था? तो अभिमन्यु कहता है, नहीं सर, मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है। तो क्रिस कहता है, वहाँ पे मेरा दोस्त गौरव रहता था, चल मैं तुझे एक टास्क देता हूँ, तू गौरव के बारे में सब कुछ पता कर, जब अगली बार हम दोनों मिलेंगे मैं उससे रिलेटेड तुझे कुछ भी सवाल पूछ सकता हूँ। फिर हम देखते हैं अभिमन्यु गौरव के बारे में पता करने लग जाता है। उसे फेसबुक पे एक वीडियो मिल जाता है जो कि अभिमन्यु की साइड के बाद उसके दोस्तों ने उसकी मेमोरी के तौर पे फेसबुक पे अपलोड किया था। फिर हम देखते हैं अभिमन्यु प्रोफेसर अनिरुद्ध का बहुत बड़ा फैन होता है। प्रोफेसर के द्वारा लिखी हुई हर बुक को वो पढ़ चुका होता है और प्रोफेसर भी सभी स्टूडेंट्स के साथ दोस्तों की तरह घुल मिल जाते हैं। तो ऐसे ही अभिमन्यु और प्रोफेसर अनिरुद्ध के बीच में भी जान पहचान हो जाता है और अनिरुद्ध सर अभिमन्यु को डिनर पे बुलाते हैं। और दूसरी तरफ हम देखते हैं अभिमन्यु सर की पत्नी मीरा एक डॉक्टर हैं, वो भी इसी यूनिवर्सिटी में जॉब करती हैं। तो रात को अभिमन्यु डिनर के लिए रेडी हो जाता है और रूम की लाइट को ऑफ करके और दरवाजा बंद करके वो जा ही रहा होता है, तभी उसे सामने वार्डन मिल जाता है। तो अभिमन्यु उन्हें बता देता है कि वो अनिरुद्ध सर के घर डिनर के लिए जा रहा है। तो वार्डन कहता है ठीक है जाओ, पर जाने से पहले रूम की लाइट तो ऑफ कर दो। ये सुन के अभिमन्यु शॉक हो जाता है क्योंकि थोड़ी देर पहले ही तो इसने खुद लाइट ऑफ किया था, तो वापस ये कैसे ऑन हो गया। तो अभिमन्यु फिर से लाइट ऑफ करके डिनर के लिए निकल जाता है। डिनर के दौरान अनिरुद्ध सर कहते हैं, उस हादसे के बाद तुमसे पहले 404 में रहने की और किसी ने भी हिम्मत नहीं की थी। सबको लगता था गौरव की आत्मा अभी भी उस कमरे में है, पर मुझसे पूछो तो मैं ये सब नहीं मानता। दोस्तों यहाँ पे अभिमन्यु का सोच भी प्रोफेसर के साथ पूरी तरीके से मेल खाता है। फिर अनिरुद्ध सर अभिमन्यु को उनके लाइब्रेरी का एक्सेस भी दे देते हैं। वो कहते हैं तुम जब चाहो यहाँ पे आके पढ़ सकते हो। तो ऐसे ही एक दिन अनिरुद्ध सर नोटिस करते हैं एक सीनियर के साथ अभिमन्यु का कुछ आर्ग्यूमेंट चल रहा होता है। फिर वो जब अभिमन्यु से इसके बारे में पूछते हैं तो पता चलता है कि सीनियर इनके साथ रेगिंग कर रहे होते हैं। ये सुन के अनिरुद्ध सर को बहुत गुस्सा आता है। फिर वो क्रिस और उसके दोस्तों के ऊपर बहुत गुस्सा होते हैं। वो कहते हैं अगर तुम लोगों ने दोबारा किसी के साथ भी रेगिंग किया तो मैं तुम्हें इस कॉलेज से निकलवा दूंगा। पर एज यूजुअल क्रिस सुधरता नहीं है, वो और ज्यादा रेगिंग करने लगता है। वो एक दिन अभिमन्यु को बहुत दारू पिलाता है और जब वो बुरी तरीके से नशे में होता है तब उसे गौरव के बारे में डरावनी कहानी सुनाता है।
जैसे कि जब कोई सुसाइड करता है वो भूत बन जाता है, और अगर किसी का कोई काम अधूरा रह जाता है और वो अचानक से मर जाता है तब उसकी आत्मा को मुक्ति नहीं मिलती है, वो भूत बन के ऐसे ही भटकता रहता है। अगर हम इसी तरीके से सोचें तो गौरव की आत्मा अभी भी रूम नंबर 404 में ही है। ये सब सुन के अभिमन्यु थोड़ा डर जाता है और अगले दिन से उसके साथ कुछ अजीबों गरीब चीजें होने लगती है। उसे हर जगह गौरव नजर आता है, वो खुद समझ नहीं पाता है कि उसके साथ ये क्या हो रहा है। फिर अभिमन्यु इस प्रॉब्लम को लेके प्रोफेसर अनिरुद्ध के पास जाता है। अनिरुद्ध सर कहते हैं, देखो अपने सीनियर से तुम्हें गौरव के बारे में सब कुछ पता करने का टास्क मिलता है, जिसके चलते पिछले कुछ दिनों से तुम सिर्फ गौरव के बारे में ही सोच रहे हो, इसीलिए तुम उसे हेलुसिनेट कर रहे हो और वो तुम्हें हर जगह दिखाई दे रहा है। तुम कुछ दिन सिर्फ रेस्ट करो, देखोगे सब कुछ अपने आप ठीक हो जाएगा। फिर प्रोफेसर से ये सब सुनने के बाद अभिमन्यु को भी लगता है कि सर बिल्कुल सही कह रहे हैं। फिर अभिमन्यु वापस अपने कमरे में आ जाता है और उसे फिर से गौरव नजर आने लगता है। फिर ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और हम देखते हैं अभिमन्यु का हालत अभी बहुत खराब हो चुका है। वो पागलों की तरह गौरव के साथ बात कर रहा होता है और गौरव सिर्फ उसे ही दिखाई देता है और किसी को नहीं। दरअसल उसके हिसाब से गौरव दिन भर उसके साथ ही रहता है। अभिमन्यु को इस हालत में देख के उसके सीनियर्स को भी बुरा लगने लगता है। फिर हम देखते हैं गौरव अभिमन्यु को बताता है कि उसके साथ क्या हुआ था और उसने सुसाइड क्यों किया था। डॉक्टर बनने का सपना लेके जब गौरव पहली बार इस यूनिवर्सिटी में आया था तब वो बहुत खुश था और वो पढ़ाई में भी बहुत अच्छा था। फिर गौरव के साथ भी रैगिंग होना शुरू हो जाता है। एक बार तो उसके सीनियर्स ने उसे पूरी रात एक मुर्दा घर में बंद करके रखा था। इस हादसे के बाद वो बहुत डर जाता है और ज्यादातर टाइम अपने कमरे के अंदर बिताने लगता है। फिर धीरे-धीरे गौरव को सुसाइड थॉट आने लगते हैं और अंत में वो अपने आप से हार जाता है और सुसाइड कर लेता है। पर मरने के बाद अभी गौरव मानता है कि सुसाइड करके सही नहीं किया, उसे अपने मम्मी पापा के बारे में सोचना चाहिए था। फिर हम देखते हैं एक दिन प्रोफेसर अनिरुद्ध अभिमन्यु से मिलने आते हैं तो अभिमन्यु उन्हें गौरव के बारे में सब कुछ बता देता है जो उसने खुद गौरव से सुना था। फिर अभिमन्यु कहता है, सर मैं गौरव के घर भी गया था, क्या आपको पता है उसकी माँ को आज भी ये लगता है कि उनका बेटा जिंदा है। उन्होंने मुझे गौरव का एक डायरी भी दिया ताकि मैं उसके बारे में और जान सकूं। तो अनिरुद्ध सर कहते हैं, क्या मैं इस डायरी को कुछ दिन के लिए अपने साथ ले जा सकता हूं? तो अभिमन्यु कहता है, हाँ सर, क्यों नहीं। फिर हम देखते हैं हॉस्टल वार्डन डॉक्टर मीरा को अनिरुद्ध के अभी के हालत के बारे में बता देता है।
डॉक्टर मीरा ये सुन के शौक हो जाते हैं और कल अभिमन्यु को अस्पताल लाने के लिए कहते हैं। फिर रात को हम देखते हैं अभिमन्यु को लेके अनिरुद्ध सर फुल टेंशन में होते हैं। वो अपनी पत्नी से कहते हैं कि अभिमन्यु ये मान चुका है कि गौरव की आत्मा सच में है और वो हमेशा उसके आसपास ही रहता है। बिल्कुल ऐसे ही मेरी माँ मरने के बाद भी मुझे हर जगह दिखाई देती थी और मैंने भी ये मान चुका था कि मेरी माँ की आत्मा मेरे आसपास ही है। पर धीरे धीरे ये चीज मेंटली बहुत गलत इफेक्ट करती है। धीरे धीरे अभिमन्यु के साथ भी यही सब होगा। तो डॉक्टर मीरा कहती हैं, तुम टेंशन मत लो, मैंने उसे कल अस्पताल आने के लिए कहा है। कुछ टेस्ट करने के बाद ही हम सोचेंगे कि अभिमन्यु को कैसे ठीक किया जा सकता है। फिर अगले दिन अस्पताल जाने से पहले डॉक्टर मीरा देखती हैं कि अनिरुद्ध से मिलने क्रिस आया हुआ होता है और वो दोनों कुछ सीरियस डिस्कशन कर रहे होते हैं। पर डॉक्टर मीरा जैसे ही उन दोनों के पास जाती हैं, वो दोनों अपना टॉपिक बदल देते हैं। दरअसल वो डॉक्टर मीरा से कुछ छुपा रहे होते हैं। डॉक्टर मीरा को भी ये फील होता है, पर वो इसे इग्नोर कर देते हैं और अस्पताल चले जाते हैं। फिर वो अभिमन्यु के साथ थोड़ा बातचीत करते हैं और फिर उसके कुछ टेस्ट भी करते हैं। फिर अभिमन्यु यहाँ से चला जाता है। फिर डॉक्टर मीरा क्रिस से कहते हैं, मुझे ऐसा क्यों लगता है कि तुम और अनिरुद्ध मुझसे कुछ छुपा रहे हो? देखो, अगर वो बात अभिमन्यु से रिलेटेड है तो प्लीज मुझे बता दो, बेचारे की तबीयत अभी बहुत ही खराब है। तो यहाँ पे आता है एक बहुत ही बड़ा ट्विस्ट कि क्रिस ने आज तक अभिमन्यु के साथ जो कुछ भी किया है वो प्रोफेसर के कहने पर ही किया है। दरअसल वो अभिमन्यु के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं। क्रिस से ये सुनने के बाद डॉक्टर मीरा शॉक हो जाती हैं। फिर शाम को अभिमन्यु का टेस्ट रिपोर्ट आ जाता है। रिपोर्ट में आता है कि अभिमन्यु बाइपोलर डिसऑर्डर का शिकार बन चुका है। दोस्तों, बाइपोलर डिसऑर्डर में ज्यादातर देखा गया है कि लोग हेलुसिनेट करते हैं और जो चीज सच में नहीं होता है उन्हें वो भी दिखाई देता है। और कभी-कभी एक ही आदमी का दो अलग-अलग आइडेंटिटी पाया जाता है। मतलब वो रियल में कुछ और होता है पर वो खुद को कुछ और ही समझने लगता है। फिर डॉक्टर मीरा घर चली जाती हैं और प्रोफेसर अनिरुद्ध को कहती हैं, अभिमन्यु को बाइपोलर डिसऑर्डर हुआ है और ये सब तुम्हारे कारण हुआ है। और हाँ, मुझे तुम्हारे एक्सपेरिमेंट के बारे में भी पता चल गया है। आखिर तुमने अभिमन्यु के साथ ऐसा क्यों किया? तो अनिरुद्ध सर कहते हैं, देखो, मेरा इंटेंशन गलत नहीं था। मैंने जब देखा अभिमन्यु खुद उस कमरे में रहना चाहा तो मुझे लगा ये मेरे लिए एक अच्छा मौका है, क्योंकि अभिमन्यु एक साहसी लड़का था और वो भी मेरे जैसे आत्मा, भूत, प्रेत इन सब पे यकीन नहीं करता था। तो अगर मैं उसे डराऊंगा भी तो उसे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। देखो, तुम्हें तो ये पता है ना कि मेरे हिसाब से ये भूत प्रेत आत्मा सिर्फ हमारे दिमाग का एक इमेजिनेशन है। जब हम डर जाते हैं और कुछ अजीब सा इमेजिन करते हैं तब जाके हमें भूत दिखाई देता है, और अगर एक इंसान नहीं डरेगा तो उसे भूत भी दिखाई नहीं देगा। पर अभिमन्यु के साथ ऐसा नहीं होता है, वो डरने लग जाता है और धीरे धीरे उसे गौरव की आत्मा दिखाई देने लगता है, जबकि असल में गौरव की आत्मा तो है ही नहीं। फिर उसी रात को हम देखते हैं प्रोफेसर अनिरुद्ध अभिमन्यु से मिलने जाते हैं और उसे कहते हैं, चलो मैं तुम्हें कुछ दिखाने वाला हूँ। फिर अनिरुद्ध सर उसे एक कमरे में ले जाते हैं। फिर अनिरुद्ध सर कहते हैं, मैं ये साबित कर सकता हूँ कि तुम्हें असल में गौरव दिखाई नहीं दे रहा है, ये सिर्फ तुम्हारा इमेजिनेशन है। फिर अनिरुद्ध सर उस डायरी को निकालते हैं जिसे उन्होंने कुछ दिन पहले अभिमन्यु से लिया था। फिर वो कहते हैं, क्या तुम्हें पता है तुमने आज तक गौरव के बारे में मुझे जो कुछ भी कहा है वो सब कुछ इस डायरी में लिखा हुआ है। दरअसल हुआ कुछ यूं है, तुमने भी इस डायरी को पढ़ा हुआ है। तुम इसे पढ़ने के बाद गौरव को इमेजिन करने लगते हो और जिसके चलते वो तुम्हें दिखाई देने लगता है। प्रोफेसर से ये सुनने के बाद अभिमन्यु भी कंफ्यूज हो जाता है और वो सोचने लगता है कि आखिर क्या सच है और क्या झूठ। फिर कहीं ना कहीं अभिमन्यु प्रोफेसर की बात पे यकीन करने लगता है और वो कहता है, सर शायद आप सही कह रहे हो, मैंने ही गलत सोचा था। अभिमन्यु से ये सुनने के बाद अनिरुद्ध सर बहुत खुश हो जाते हैं। फिर इस अंधेरे कमरे में अचानक से लाइट ऑन हो जाता है और हम देखते हैं यहाँ पे सिर्फ अनिरुद्ध सर और अभिमन्यु नहीं और भी बहुत सारे लोग होते हैं और अनिरुद्ध सर इन सब के सामने ये साबित कर देते हैं कि भूत प्रेत आत्मा जैसी कोई भी चीज नहीं है, ये सब दिमाग का एक भ्रम है। जैसे कि अभिमन्यु को लगता था कि गौरव उसे खुद उसके बारे में बता रहा था, पर असल में वो सच नहीं था। यहाँ पे अनिरुद्ध सर तो सबके सामने अपने आप को सही साबित कर देते हैं, पर अभिमन्यु को बहुत बुरा लगता है। उसे लगता है कि सर ने इतने सारे लोगों के सामने उसका मजाक बना दिया। फिर अभिमन्यु यहाँ से चला जाता है। फिर कुछ देर बाद अनिरुद्ध सर अभिमन्यु से मिलने उसके हॉस्टल जाते हैं। अभिमन्यु अपने कमरे के बाहर चुपचाप खड़ा हुआ होता है। फिर अनिरुद्ध सर अभिमन्यु से माफी मांगते हैं। वो कहते हैं, मुझे माफ कर देना, पर आत्मा नाम की कोई चीज रियल में एग्जिस्ट नहीं करती है, मुझे ये साबित करने के लिए तुम्हारा यूज करना पड़ा। तो अभिमन्यु कहता है, सर मैं अभी भी आपको गलत साबित कर सकता हूँ। फिर अभिमन्यु अनिरुद्ध सर को अपने कमरे के दरवाजे के पास ले जाता है और दरवाजे को खोलने के लिए कहता है। अनिरुद्ध सर जैसे ही दरवाजे को खोलते हैं वो किसी चीज को देख के बुरी तरीके से डर जाते हैं। दरअसल कमरे के अंदर अभिमन्यु का लाश रस्सी से लटक रहा होता है। एज एन ऑडियंस हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि अगर अभिमन्यु मर चुका है तो ये कौन है जो अनिरुद्ध सर से बात कर रहा है। दरअसल दोस्तों ये अभिमन्यु का आत्मा है।
थोड़ी देर पहले इतने सारे लोगों के सामने जो इसका मजाक बनाया गया वो इसे बहुत बुरा लगा और अनिरुद्ध सर के थ्योरी को गलत साबित करने के लिए वो खुद कर लेता है। और फिर इसी तरह गौरव के साथ साथ अभिमन्यु का आत्मा भी यहीं पे रह जाता है। अनिरुद्ध सर अभिमन्यु की आत्मा को देख के बुरी तरीके से डर जाते हैं और इसी शॉकिंग एलिमेंट के साथ ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हाँ, comment करके भी बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आप आगे भी ऐसे वीडियो और देखना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशन को ऑल पे रखना, ताकि मैं नेक्स्ट जब भी वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप मेरा एक भी वीडियो मिस नहीं करोगे। तो चलो यार, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कोई दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।